जब Taaza Khabar वेब सीरीज़ का ट्रेलर आया था यूट्यूब पर, मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया था। इसके अंदर जो स्टोरी देखने को मिल रही थी वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी लग रही थी और Bhuvan Bam को एक नए अंदाज में देख कर भी काफ़ी ज़्यादा खुशी हो रही थी। तब सोचा था यार जब ये सीरीज़ आ जाएगी डेफिनेटली इस सीरीज़ को देखूंगा। और जब ये आई थी, जिस दिन ये आई, जिस दिन रिलीज़ हुई, उसी दिन मैंने इस सीरीज़ को देख लिया। रिव्यू लेट इसलिए हुआ क्योंकि टाइम की कमी है और थोड़ा बहुत आलस है, इसलिए रिव्यू जो है वो लेट हो रहा है। क्या है, सीरीज़ की कहानी पे फोकस कर लेते हैं। ऑब्वियसली अगर आप लोगों ने ट्रेलर देखा है तो आपको कहानी भी पता चल गई होगी, फिर भी थोड़ा बहुत तो फर्ज बनता ही है कि आप लोगों को बताया जाए ताकि वीडियो जो थोड़ी बहुत लेंथी भी हो जाए। वसंत नाम का एक लड़का जिसे प्ले किया Bhuvan Bam ने, वो शौचालय चलाते हैं। एक मराठी उसकी छोटी सी एक फैमिली है। हाँ, जो फैमिली में मनमुटाव होते हैं वो ऑब्वियसली इस सीरीज़ में आपको देखने को मिलेंगे। वसंत के पास एक पावर आती है कि वो आने वाले टाइम की थोड़ी बहुत उसको न्यूज़ पता चल जाती है। कितने टाइम पहले पता चल जाती है वो तो देखो आप सीरीज़ देखोगे तभी आपको पता चलेगा। अब ये जो पावर इसको मिलती है इसका यूज़ करके जो वसंत है अपनी गरीबी को दूर करने की कोशिश करते हैं। खैर इस सीरीज़ में एक डायलॉग है या फिर कहीं एक बात जो इसमें बोली जाती है कि ये जो, जो ताकत या जो पावर इसको मिलती है वसंत को, ये एक वरदान भी है और ये शराब भी, और वाकई में वो बात इसके अंदर साबित भी होती है। वो कैसे, फिर से वही बात आ जाती है, आप ये सीरीज देखोगे तभी आपको पता चलेगा। सारी चीज़ें अगर मैं बताने लग गया तो फिर मज़ा ही किरकिरा हो जाएगा, स्पॉइलर मिल जाएंगे और मुझे गालियां पड़ने लग जाएंगी। Bhuvan Bam को इतने टाइम से यूट्यूब पर देखते आ रहे थे, एक कॉमेडी के तौर पे हमने उनको देखा है, जिस तरीके से उन्होंने अपने आप को रिप्रेजेंट किया है, तो एक अलग ही करैक्टर आप लोगों के सामने आता है, वो बहुत ज़्यादा आप लोगों को पसंद आएगा। मतलब इतनी बढ़िया परफॉर्मेंस मैंने देखी है। एक जिस तरीके का बिहेवियर चेंज होता है इस सीरीज़ में एक व्यक्ति का जिसके पास स्टार्टिंग में कुछ नहीं था, लेकिन जब उसके पास पावर आती है, पैसे आते हैं, तो कैसे उसका बिहेवियर चेंज होता है, इस चीज़ को बहुत बखूबी से Bhuvan Bam ने प्ले किया है। मतलब वो देखकर आपको संतुष्टि होगी। और केवल Bhuvan Bam ही नहीं, जितने भी कलाकार हैं इस सीरीज़ में उन्होंने बहुत अच्छा रोल प्ले किया या फिर उन्होंने अपना हंड्रेड परसेंट दिया। आप कहीं पर भी ऐसे फील नहीं करोगे यार ये चीप लग रहा है। डेफिनेटली आप सीरीज़ को देखोगे, बहुत बढ़िया डायरेक्शन है, स्टोरी भी काफ़ी अच्छी है और आप इवन इस स्टोरी से कनेक्ट हो पाएंगे। हर एक एपिसोड जैसे जैसे आगे बढ़ेगा आपकी एक्साइटमेंट भी बढ़ती जाएगी। अब बात कर लेते हैं सबसे ज़्यादा अच्छा क्या था इस सीरीज़ में। डेफिनेटली इस सीरीज़ की कहानी मुझे ज़्यादा अच्छी लग रही थी और Bhuvan Bam को एक नए अवतार में देखकर मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा था। मतलब ये जो दो चीज़ें हैं मुझे इस सीरीज़ को मतलब बांधे रखी शुरू से लेकर आखिर तक। वैसे इस सीरीज़ के अंदर छः ही एपिसोड। कमियों की बात करूँ तो देखो यार, मैं इस सीरीज़ को लेकर काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड था, तो मैंने तो कोई कमी महसूस की नहीं। मतलब हाँ, थोड़ा बहुत ये कह सकते हैं कि जिस तरीके से इस सीरीज़ को सीरियस या फिर इसमें डार्क जैसी चीज़ें डालने की कोशिश की है तो वो थोड़ी बहुत पावर कम रह जाती है, फिर कहें कि थोड़ा उसके अंदर अभाव नज़र आता है। बाकी देखो मुझे उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ा, मैंने फुल ऑन इस सीरीज़ को एंजॉय किया है। और इसके छः एपिसोड में कहानी ख़त्म नहीं होती है, इसका सेकंड सीज़न आएगा। अब वो कब आएगा वो तो मुझे नहीं पता। और ये सीरीज़ जो है वो जब आप आईएमडीबी के ऊपर जा जाकर देखते हैं तो काफ़ी ज़्यादा इसको रेटिंग मिली हुई है, लोगों ने इसको बहुत ज़्यादा पसंद किया है, खासकर Bhuvan Bam की वजह से। डेफिनेटली उन्होंने बहुत ज़्यादा मेहनत की और वो देखकर, वो जब आप ये सीरीज़ देखोगे तब आपको पता चलेगा कि बहुत ज़्यादा मेहनत की गई है। मेरी तरफ से इस सीरीज़ को मैं देना चाहूँगा एट आउट ऑफ टेन। देखो इस सीरीज़ में गाली गलोच है, बच्चों के लिए तो डेफिनेटली नहीं है। हाँ, सीरीज़ की जो एंडिंग है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी है और जानना चाहूँगा कि इस सीरीज़ का अंत कैसे होता है। मतलब जो पावर Bhuvan Bam के पास या फिर वसंत के पास आती है वो कैसे उसको वरदान या फिर उसके लिए श्राप साबित होती है, ये जब सीरीज़ खत्म होगी तभी हम बात करेंगे। अगर आप लोगों ने सीरीज़ देखी है तो प्लीज़ कमेंट करना कि आप लोगों को कैसी लगी। नहीं देखी है तो जाकर आप देख लीजिए अगर आप बच्चे नहीं हैं तो। तो बस आज के लिए इतना ही रखते हैं इस वीडियो में। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।